Hello student, welcome to IndusEd. आज हम लोग हमारी जो Class 10 Geography है उसका एक चैप्टर Agriculture, बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत अच्छा चैप्टर है, वो लोग वो आज हम लोग जो क्या है कवर करने वाले हैं। तो Agriculture जो वर्ड है, Agriculture वर्ड का मतलब जो है इसमें हम लोग देखने वाले हैं कि पहले चीज़ हम समझ लेते हैं Agriculture. Agriculture का मतलब क्या होता है कि जब हम लोग जो नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करते हैं हमारे अर्थ वगैरह में से, तो वो होता है Agriculture, जिसमें से हम अर्थ के अंदर से नेचुरल रिसोर्सेज बाहर निकाल रहे हैं, जिसमें हम cropping patterns, क्रॉप्स वगैरह उगा रहे हैं, कल्टीवेट कर रहे हैं किसी रॉ मटेरियल्स का, तो वो होता है हमारा Agriculture. ठीक है, तो Agriculture क्या है आपको पता है, हमारे India जो है एग्रीयन सोसाइटी है, उसके अंदर क्या है, मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन किसमें इंगेज है, वो लोग इंगेज हैं Agriculture के अंदर। इसके अंदर हम देखते हैं हमारे India में किस किस टाइप की जो है Agriculture हो रही है, क्या-क्या चीज़ें हैं वहाँ पे, तो हम लोग वो यहाँ पे देखेंगे। तो हम लोग देख रहे हैं कि हमारे जो अलग-अलग जगह, अलग-अलग, अ, एरियाज़ हैं हमारे India में। देखो कहीं पे नॉर्दर्न प्लेन्स है, कहीं पे प्लेट्यूज़ है, कहीं पे आप लोग देखोगे तो कहीं पे माउंटेन्स है, कहीं पे जो है स्लोपी एरिया है। तो आप वहाँ पे हर जगह जो है अलग-अलग टाइप की farming की जाती है। तो फर्स्ट जो है हमारे यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं हमारा जो है topic types of farming. Types of farming में हम लोग तीन मेन पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे हम प्रिमिटिव सबसिस्टेंस farming, एक पढ़ेंगे इंटेंसिव सबसिस्टेंस farming और तीसरा हम पढ़ेंगे कमर्शियल farming के बारे में। तो पहला टॉपिक हमारा जो है हम उसको कवर कर लेते हैं, प्रिमिटिव सबसिस्टेंस farming क्या होती है। तो हमने कहा जब प्रिमिटिव का मतलब ही होता पुराना, तो पुराना स्टाइल जो हमारे यहाँ पे जो खेती करने का था वो प्रिमिटिव मीन्स पुराना, सबसिस्टेंस मतलब खुद के लिए जो farming की जाती थी वो है पुराने टाइम में खुद के लिए जो farming की जा रही है वो है प्रिमिटिव सबसिस्टेंस farming. तो हमने कहा हमारे पूरे India के अंदर जो है इकोनॉमी को जो है एक सबसे बड़ी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो Agriculture है। तो इसमें जो है कल्टीवेशन मेथड्स जो है टाइम टाइम से चेंज होते जा रहे हैं। आज के टाइम में आप देखोगे तो हमने कहा जो ग्रीन रेवोल्यूशन हमारे यहाँ आया तो इसी वजह से आया ना, क्योंकि हमने मॉडर्न टेक्निक्स यूज़ करी है, मॉडर्न मशीनरी यूज़ करी थी, मॉडर्न टाइप के हमने सीड्स जो एच वाई वी सीड्स हम यूज़ कर रहे हैं, ट्रैक्टर्स यूज़ कर रहे हैं, थ्रेसर्स यूज़ कर रहे हैं, वो सब हम चीज़ कर रहे हैं। इससे क्या हुआ, हमारा प्रोडक्शन बढ़ रहा है। लेकिन आज सी चीज़ों से हम पुराने चीज़ों को जब कंपेयर करते हैं तो आप देखेंगे तो तीन टाइप्स हमारे पास में आ गए। तो पहला है प्रिमिटिव सबसिस्टेंस farming. तो इसमें देख लेते हैं क्या होता है एक्चुअल में। ये आपको पिक्चर्स दिखाई दे रही है ना, यहाँ पे जंगल में आग लगाई गई है, फिर कुछ सोइंग की जा रही है, फिर हार्वेस्टिंग की जा रही है, यहाँ पे ये है। तो जो आपने क्लास 8 से पढ़ के आ रहे हो, स्ले-, जो स्लैश एंड बर्न Agriculture हमने पढ़ा था, वही स्लैश एंड बर्न जो है वही हमारी प्रिमिटिव सबसिस्टेंस farming होती है। इसके अंदर क्या होता है, हम एक पैच ऑफ लैंड जो है उसको सिलेक्ट करते हैं, पैच ऑफ लैंड को सिलेक्ट करने के बाद में हम क्या करते हैं, उस वहाँ पे जो फॉरेस्ट होता है उसको हम जला देते हैं। जलाने के बाद में फिर वहाँ पे जो है एशेज वगैरह के अंदर ही हम क्या करते हैं, सीड्स को सो कर देते हैं। फिर उसके बाद में वहाँ पे फसल तैयार हो जाती है, फिर हार्वेस्ट कर लेते हैं। फिर हम क्या करते हैं, जब तक उस सॉइल की फर्टिलिटी है तब तक वहाँ खेती करते हैं। फिर हम जो है दूसरा एक पैच ऑफ लैंड जो है हम वहाँ ढूंढते हैं, उस एरिया को हम छोड़ देते हैं और उसको वापस से उसकी फर्टिलिटी रीगेन करने के लिए। तब तक वहाँ पर वापस फॉरेस्ट वगैरह उग जाते हैं और फर्टिलिटी वापस से आ जाती है। तो हम इसमें इस चैप्टर में ये जो हमारा प्रिमिटिव सबसिस्टेंस जो farming है उसमें स्लैश एंड बर्न agriculture ही हम इसमें मिल, आ, मतलब करते हैं। तो स्लैश एंड बर्न है, पुराना टाइप का है, ठीक है। अब इसमें हम लोग देखेंगे स्लैश एंड बर्न है, इसमें क्या करा जाता है, पुराना टाइप है बिल्कुल, एक पैच ऑफ लैंड में आप क्रॉप्स उगाओगे, किसकी वजह से, मदद से, प्रिमिटिव टूल्स, जो हमारे पुराने टाइप के टूल्स थे ना उनके, जैसे कि वो थे होस होते हैं, फिर हम वो नहीं होते हमारे कुदाली होती है, फावड़ा वगैरह होता है, ऐसे सारे के सारे जो प्रिमिटिव टूल्स थे ना उनके थ्रू हम लोग क्या है इसको करते हैं यहाँ पे। मतलब कोई मॉडर्न टेक्नोलॉजी हम यूज़ नहीं करते, नॉर्मल जो सीड्स होते हैं उनको यूज़ करते हैं और नॉर्मल सारा का सारा हमारा जो है उसमें रहता है, कोई इरिगेशन मेथड वगैरह हम लोग यूज़ नहीं कर रहे, पूरा एनवायरनमेंट जो कंडीशंस होती है उसमें ही फसलें उगती है। हम कुछ भी इसमें पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स या एच वाई वी सीड्स वगैरह चीज़ें हम लोग उसमें ऐड नहीं करते, जो एक नेचुरल कंडीशंस हैं, जो एनवायरमेंटल कंडीशन है उसी के अंदर क्रॉप्स वहाँ पे उगती है। अब ये स्लैश एंड बर्न है, इसी को हम हमारे डिफरेंट टाइप से जानते हैं हमारे इंडियन स्टेट्स के अंदर, ठीक है। इसको अलग अलग जगह अलग अलग नामों से बोला जाता है। जैसे हमने कहा इसी को हम जो है नॉर्थ ईस्टर्न जो हमारे स्टेट्स हैं उसमें हम झूमिंग कहते हैं, ठीक है। मणिपुर में इसको पेमलाओ कहा जाता है, बस्तर वाले एरिया में इसको दीपा कहा जाता है। तो मतलब है वही स्लैश एंड बर्न, लेकिन इनको एरिया अलग अलग एरियाज में अलग अलग नाम से बोला जाता है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ हो गया, अंडमान और निकोबार आइलैंड्स हैं, वहाँ पे इसको दीपा नाम से बोला जाता है। झूमिंग इसको नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में बोला जाता है, पामलाओ जो है हम लोग मणिपुर एरिया में बोलते हैं। तो हमें इन चीज़ों को याद करते हुए चलना है क्योंकि ये एमसीक्यूज में कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है, एनसीईआरटी में दी हुई चीज़ कुछ भी आ सकती है, तो हमें हर एक चीज़ को अच्छे से पढ़ते हुए चलना है। आगे की तरफ हम चलें, आप प्रिमिटिव सबसिस्टेंस जो agriculture है उसके कुछ जो हम फीचर्स की बात कर लेते हैं। पहली चीज़ क्या होती है इसमें, स्मॉल पैचेस ऑफ लैंड, कोई बड़े बड़े उसमें हेक्टेयर्स में नहीं किया जाता, छोटे छोटे स्मॉल पैचेस ऑफ लैंड से कहते हैं, क्योंकि हर चीज़ आपको खुद से करनी है ना, कोई टूल्स वगैरह आप ऐसे एडवांस यूज़ ही नहीं कर रहे हो, तो जब इतना ही एरिया आप सिलेक्ट करना पड़ेगा जिसमें आप काम कर सकते हो, बहुत बड़े लैंड में तो आप कर ही नहीं सक, मतलब खुद अगर मैनुअली करना चाहोगे तो वो नहीं कर पाओगे। अब देखो छोटा सा लैंड लिया आपने, टूल्स भी आपने कौन से यूज़ करे, बिल्कुल पुराने टाइप के जो प्रिमिटिव टूल्स होते हैं उसको आपने यूज़ किया। जैसे ट्रेडिशनल टूल्स है सारे के सारे, जैसे हो है, डाओ है, डिगिंग स्टिक्स वगैरह है, इन सब का आप यूज़ करते हो जो पुराने गाँव में पहले यूज़ किए जाते थे ना वो। अब इस टाइप की चीज़ें अब तो आ, मतलब बहुत ज़्यादा मॉडर्न हो चुकी है चीज़ें। और अब ये ध्यान रखना, स्मॉल पैचेस ऑफ लैंड है, बिल्कुल primitive tools, traditional tools use किए जा रहे हैं और सारे के सारे क्लाइमेटिक सिचुएशन पे डिपेंड है, जैसे कि बरसात पे ही सब चीज़ें डिपेंडेंट है, कोई इरिगेशन मेथड यहाँ पे यूज़ नहीं किया जाता। तो agriculture जो completely dependent on monsoon, monsoon अच्छा है फसलें अच्छी हो गई, मानसून नहीं आया तो फसल खराब हो गई। जब सॉइल फर्टिलिटी डिक्रीज हुई, जब उन्होंने शिफ्टिंग कर ली, एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं। तो ये हमारी प्रिमिटिव है। प्रिमिटिव पुराने टाइप का होता है, छोटे लैंड पे होता है, पुराने टूल्स के साथ में किया जाता है, मानसून पे डिपेंडेंट होता है। और जब लगता है कि फर्टिलिटी लूज हो रही है तभी आपने क्या किया, दूसरी जगह शिफ्टिंग कर ली। ये तो हो गया हमारा सबसिस्टेंस agriculture. अब ध्यान रखना इसमें इतना ही उगाया जाता है जितना खुद की जरूरत हो, जितना खुद को खाना हो उतना ही उगाया जाता है। अब दूसरा टाइप आता है हमारे पास में इंटेंसिव सबसिस्टेंस farming. अब ध्यान रखना सबसिस्टेंस मतलब वही खुद के लिए मोस्टली, तो इंटेंसिव मतलब आपने क्या करा, अब कुछ चीज़ें उसमें एड ऑन करिए, मतलब लेबर्स का यूज़ किया है इसने, आपने जहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पे आप मतलब बहुत लोगों के भरण पोषण के लिए आप इसमें जो है ये farming करोगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो इंटेंसिव जो farming है ना, हमें मोस्टली कौन से एरिया में जहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पे देखने को ये मिलती है। ये farming जो हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड एरियाज है ना, जो नॉर्दर्न प्लेन्स वाले एरिया है, जो वहाँ पे यूपी है, बिहार है, वहाँ पे आपको ये ज़्यादा देखने को मिलेगी, क्योंकि ज़्यादा लोगों का प्रेशर होता है, उन सबको आपको फीड कराना होता है, सबको आपको खाना खिलाना होता है, तो इस टाइप की farming की जाती है। पहले हर चीज़ हमने कहा नेचुरल डिपेंडेंसी थी, बट अब क्या होगा इसमें इंटेंसिव में आप क्या है लेबर भी करोगे, आप इसमें जो है बायोकेमिकल्स भी यूज़ करोगे, सीड्स भी अच्छे टाइप की यूज़ करो, क्योंकि ज़्यादा लोगों के लिए खाना चाहिए। ज़्यादा नेचुरल तरीके से तो आप जो है लिमिटेड खाना बना पा रहे, मतलब प्रोड्यूस कर पा रहे हो, बट आपको बहुत सारे लोगों को, बहुत बड़ी पॉपुलेशन को फीड कराना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसे इनपुट्स उसमें करने पड़ेंगे। तो हमने कहा, कहा, कहा सबसे पहली चीज़ है क्या कह रहे हैं हम लोग कि ऐसे एरिया जहाँ हाई जो पॉपुलेशन प्रेशर है, नॉर्दर्न प्लेन्स के सारे एरिया जहाँ पे जो है पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा रिसाइड करती है, where high doses of biochemical inputs, उसमें फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स वगैरह डाले जाते हैं, इरिगेशन के बहुत सारे मेथड्स यूज़ किए जाते हैं, कैनाल्स बनवा दी गई है, वहाँ पे डैम्स वगैरह होते हैं, उनके थ्रू आप क्या करते हो, वहाँ पे पानी अवेलेबल होता है, क्योंकि मानसून के बेसिस पे थोड़ी रह सकते हो आप इतनी पॉपुलेशन को लेके। आप क्या करते हो उसमें इरिगेशन मेथड्स भी बहुत सारे यूज़ करते हो। फिर हमने कहा इस तरह की जो, जो हमारे farming है ना, ये हमारे जो India के हाई पॉपुलेटेड एरियाज हैं, जो यूपी, बिहार और नॉर्दर्न प्लेन्स वाला एरिया, वहाँ पे होगा यहाँ पे। अब इसमें ध्यान रखना हम क्या क्या यूज़ कर रहे हैं, हम इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं high doses of biochemical inputs, ठीक है, इसमें फर्टिलाइजर्स भी यूज़ कर रहे हैं हम, जो पेस्टिसाइड्स वगैरह वो भी यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमें और इरिगेशन भी बहुत करनी पड़ेगी, क्योंकि इतना बड़ा प्रोडक्शन हमें करना है, इतना हायर प्रोडक्शन हमें करना है, इतने लोगों के लिए प्रोडक्शन करना है, तो आपको इरिगेशन भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। फीचर्स क्या होते हैं इंटेंसिव farming के?
फीचर्स की तरफ आप देख लो तो अब क्या है, पहले खुद के घर घर के हिसाब से चल करना था तो वो लोग नेचुरल सारी चीज़ें यूज़ कर रहे थे, सब जो भगवान भरोसे चल रहा था। बट अब हमें पॉसिबिलिटी ऐसी रखनी नहीं है कि हमारे प्रोडक्शन कम हो, तो हम क्या कर रहे हैं, जो ग्रीन रेवोल्यूशन वाली चीज़ें याद कर लो सारी की सारी, जो हमने कहा एच वाई वी सीड्स हम यूज़ कर रहे हैं, high yielding variety of seeds जो हैं, हाइब्रिड होते हैं सीड्स ये। हमने कहा केमिकल जो इनपुट्स हैं हम डाल रहे हैं उसमें, इरिगेशन मेथड्स हम नए नए यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर, ताकि हमारा प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। और अब इसकी वजह से क्या हुआ है कि जो है पर हेक्टेयर जो है हम बात करते हैं, पर हेक्टेयर जो है हमारा प्रोडक्शन बढ़ा है, मतलब पर हेक्टेयर हमने कहा हमारा जो प्रोडक्शन है वो बहुत हाई हो गया है। अब इसकी वजह से क्योंकि हम ऐसे इनपुट्स उसमें डाल रहे हैं, इसके अंदर हम क्या एक साल के अंदर एक से ज़्यादा क्रॉप भी किसी भी मतलब कि हाँ मतलब वहाँ पे उगा सकते हैं। अब हमने कहा क्यों आपको पंजाब हरियाणा वाली चीज़ें याद है ना, वहाँ पे अचानक से प्रोडक्शन बढ़ गया था, एक हमें उछाल देखने को मिला था। सेम चीज़ यही है, इन इस तरह की जो हम चीज़ें यूज़ करते हैं, चाहे वो एच वाई वी सीड्स हो, चाहे हमने कहा फर्टिलाइजर्स हो, चाहे हमने कहा पेस्टिसाइड्स हो, हमने कहा इरिगेशन मेथड्स हो, इनसे क्या है प्रोडक्शन बढ़ता है और इससे एक से ज़्यादा क्रॉप्स भी आप उगा सकते हो एक ही साल के अंदर। अब तीसरे टाइप की आ गई है भैया कमर्शियल। कमर्शियल का मतलब ही है कि पैसा कमाना। फर्स्ट वाला सिर्फ अपने घर के लिए कमा रहा है, मतलब खुद के लिए उगा रहा है क्रॉप्स। सेकंड वाला है इतनी बड़ी पॉपुलेशन को फीड करना है तो वो खुद के लिए भी कमा रहा है, थोड़ा सा सरप्लस भी कमा रहा है, थोड़ा सा फायदा भी कमा रहा है। कमर्शियल तो टोटली इसका मोटिव क्या होता है, इसका प्रॉफिट मेकिंग। ये तो सिर्फ एक ही है कि इसके अंदर क्या है प्रॉफिट मेकिंग, सिर्फ ये इसीलिए है कि पैसा कमाना है, इसीलिए क्रॉपिंग है। ऐसी क्रॉप्स हैं जो हम लोग भाई डायरेक्टली खाने के लिए हम लोग यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। कमर्शियल क्रॉपिंग सारे प्लांटेशन वाला, सब ब्रिटिश रूल याद कर लो, प्लांटेशन के लिए इधर से उधर लोगों को उठा उठा के भेजा था। टी गार्डन्स याद कर लो, हमने कहा आसाम याद कर लो, तो सब चीज़ें आपको रिकॉल हो जाएंगी कि कब प्लांटेशन क्या है, कमर्शियल farming क्या है। एक बहुत बड़े लैंड पे एक ही तरह की क्रॉप वहाँ पे उगाई जाती है, आपको बहुत सारे लेबर्स की ज़रूरत पड़ती है उसके अंदर। और मतलब हर, क्योंकि हर चीज़ का इस होता है ना, जब बनाना, इसमें प्लांटेशन देख लो आप, टी प्लांटेशन देख लो आप, कॉफ़ी प्लांटेशन देख लो, तो ये सब चीज़ें यहाँ पे होती है। अब इसमें जो है फार्मर का एक ही एम होता है कि इससे मुझे प्रोडक्ट्स को बेचना है और क्या कमाना है, इससे पैसा कमाना है, तो इसका कमर्शियल पर्पस ही रहता है। इसके अंदर हम लोग देखेंगे क्योंकि इसमें हम एक बहुत बड़े लैंड की बात कर रहे हैं और आपको जो है इस ये इस तरह की जो है आप क्रॉप जो कैश क्रॉप्स हैं आप इनको ग्रो करने वाले हो, तो आपको क्या है बहुत सारे जो है ऐसे सारे इनपुट्स उसमें डालने पड़ेंगे। जैसे higher doses of modern inputs हैं, जैसे एच वाई वी सीड्स है, पेस्टिसाइड्स है, केमिकल फर्टिलाइजर्स है, इंसेक्टिसाइड्स है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको डालनी पड़ेगी ताकि आपको हायर प्रोडक्टिविटी मिले। ठीक है, तो अगर आपको पैसा कमाना है तो पैसे कमाने के लिए सब चीज़ें आपको वहाँ पे करनी पड़ेगी। इन्वेस्टमेंट भी बहुत बड़ा होता है इसके अंदर, ऐसा नहीं कह सकते। तो इसी कमर्शियल क्रॉपिंग के अंदर ही प्लांटेशन आता है।
इसके अंदर हमने कहा एक लार्ज ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड होते हैं, उसमें बहुत सारा पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं उसके अंदर और बाहर से बहुत सारे लेबर्स को बुलाते हैं। हमने बोला था ना टी गार्डन्स के लिए यहाँ से वहाँ पे जो हमारे India से जब ब्रिटिश रूल के कॉलोनियल रूल में जब थे, हमारे India से बहुत सारों को फिजी भेज दिया गया था, बहुत सारों को श्रीलंका भेज दिया गया था, मतलब ऐसी चीज़ें हो रही थी वहाँ पे। तो ये प्लांटेशन के लिए कर रहे थे वहाँ पे सारी चीज़ें। आगे हम चलते हैं प्लांटेशन Agriculture होता क्या है। इसमें क्या होता है, एक सिंगल क्रॉप होती है, एक लार्ज एरिया पे उसको सो मतलब किया जाता है, सोइंग की जाती है इसके अंदर। अब जो कि हमें यानी कि अगर कमर्शियल cropping करनी है तो ऑब्वियस है ऐसा आदमी कर सकता है जिसके पास में बहुत बड़ी ज़मीन हो, छोटे मोटे टुकड़ों में इतना इन्वेस्टमेंट थोड़ी करेगा, वो बहुत बड़े बड़े जो है ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड उसको चाहिए होते हैं। अब हमने कहा ये कौन कौन से रीजन में होती है, ये होती है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स के अंदर। तो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स आपको क्लियर होंगे ना, इक्वेटर से जस्ट ऊपर वाला ट्रॉपिकल होता है और उससे ऊपर सब ट्रॉपिकल रीजन होता है। तो हमारे India में दो, दोनों टाइप की क्लाइमेट पाई जाती है, दोनों टाइप का वहाँ पे है। तो अब हमने कहा ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स जो है, अब हमने कहा ब्रिटिशर्स जब हमारे आए ना तो उन्होंने ही हमें ये प्लांटेशन सिखाया था, फिर हम उसको करने लग गए थे। अब हमने कहा कैरेक्टरिस्टिक्स देख लो, सिंगल क्रॉप इसमें एक बड़े एरिया में उगाई जाती है, बहुत ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है, माइग्रेंट लेबर्स भी आपको बहुत सारे चाहिए होते हैं इसमें। अब हमने कहा entire produce is used as raw material in industry such as tea, coffee, rubber, sugarcane, banana etcetera. इन सबको वो लोग जो है ये इंडस्ट्रीज़ में यूज़ करते हैं, ठीक है। एक रॉ मटेरियल के रूप में ले जाया जाता है, फिर उससे चीज़ें तैयार की जाती है ना। और ये जो है प्लांटेशन Agriculture जो होता है दोनों ही इंडस्ट्रीज़ के बीच में बहुत मतलब एक इंटरफेस का काम करता है। अब हमारे यहाँ पे जो आप देखोगे cropping patterns, आप सबको पता है cropping patterns क्या होता है? cropping patterns होता है, इसको आप बोल सकते हो cropping patterns. कब कब कौन सी क्रॉप उगाई जाती है। तो हमारे यहाँ पे मेनली जो है तीन होती है, एक होती है हमारे पे खारिफ, एक हमारे पास में होती है दूसरी राबी, और तीसरी होती है हमारे पास में जैद। ये चीज़ें क्लियर है हमारे पास में। खारिफ जो होती है वो होती है हमारे पास में जो हमारी रेनी सीजन की क्रॉप्स होती है, ये रेनी सीजन की क्रॉप्स हो गई। राबी होती है हमारी विंटर क्रॉप्स, और जैद हो गई हमारी जो आ, हमने कहा समर क्रॉप्स। अब हमने कहा जो राबी और खारिफ, वापस से मतलब राबी से आप खारिफ ग्रो करोगे ना, बीच में एक छोटा सा टाइम पीरियड होता है समर का, तो उस टाइम में जैद क्रॉप्स जो है वहाँ पे सो की जाती है। तो अब ध्यान रखना जो खरीफ है, खारिफ है मैंने कहा रेनी सीजन की क्रॉप है, तो इसका सोइंग कब की जाएगी, इसकी सोइंग की जाएगी जब बारिश आती है, ऑनसेट ऑफ मानसून जब होगा उस टाइम में खरीफ क्रॉप्स को जो है सोइंग की जाती है। अब इसको जो है निकाला कब जाएगा, जब हमने कहा इनको निकाला जाएगा यहाँ पे जब आ, मतलब सितंबर वाला टाइम जो रहेगा ना उस टाइम इनको निकाला जाएगा। फिर हमने कहा कौन कौन सी होती है खरीफ क्रॉप्स, तो हमने कहा राइस होती है हमारे यहाँ पे जो रहती है इसमें, जैसे राइस हो गई है, फिर हमने कहा जो जो ज्वार बाजरा वगैरह है वो सारी की सारी इसके अंदर हो जाती है, ठीक है, शुगर केन हो गया, कॉटन हो गया, ये सारी की सारी क्रॉप्स खरीफ क्रॉप्स हो जाती है। फिर आती है राबी की क्रॉप्स, राबी क्रॉप्स जो है विंटर वाली, ठीक है, वीट हो गई हमारे पास में, फिर हमने कहा पीस हो गया है, ग्राम्स हो गए, ये सारे के सारे हमारी जो है राबी क्रॉप्स होती है। तो अब नवंबर मिड में इसको जो है सोइंग की जाती है उनकी, और इनको कल्टीवेट कब किया जाता है, जब हमारे पास अप्रैल से लेकर जून के बीच में, ठीक है, अप्रैल से टू जून के बीच में जो है इनको हार्वेस्ट कर लिया जाता है। फिर उसके बाद में आती है जैद। अब जब हमने इनको अप्रैल से जून के बीच में हमने इनको जो है कल्टीवेट कर लिया, मतलब हार्वेस्ट कर लिया है, तो फिर जो छोटा सा टाइम पीरियड आता है उसमें जो है जैद वाली जो क्रॉप्स हम लगाते हैं, जिसमें आपको पता ही है जो हमारी सर्दियों जो गर्मियों की जान होती है, जैसे हमने कहा मस्क मेलन है, ठीक है, जैसे मैंने कहा वाटरमेलन है, जैसे क्यूकम्बर हो गया, तो ये सारी क्रॉप्स जो है जैद क्रॉप्स में आती है। तो ये हमारा cropping patterns होता है, खरीफ, राबी और जैद। खरीफ रेनी सीजन की क्रॉप होती है, राबी विंटर सीजन की क्रॉप होती है, जैद समर सीजन की क्रॉप होती है। खरीफ जो है ऑनसेट ऑफ मानसून में हम उसको ग्रो मतलब सोइंग करते हैं, उसकी हार्वेस्टिंग हम लोग जो है सितंबर में कर लेते हैं। फिर हमने कहा नवंबर में हमने राबी क्रॉप्स लगाते थे, अप्रैल टू जून में उसको कर लेते हैं। फिर जैद उसके बीच में छोटे से टाइम पीरियड के लिए लगाई जाती है। फिर उसके बाद में हमने कहा खरीफ क्रॉप्स जो है राइस हो गया, बाजरा हो गया, हमने कहा मिलेट्स वगैरह हो गए, ये शुगर केन हो गया, कॉटन हो गया, ये सारी हमारी खरीफ क्रॉप्स होती है। राबी क्रॉप्स में वीट हो गया, पीस हो गए, ग्राम हो गए, सारी की सारी इसमें आ गई है। जैद में हमने कहा मस्क मेलन, वाटरमेलन और क्यूकम्बर वगैरह हो गया। तो हम कौन कौन सी फसलें कब कब लगाते हैं ये इसके अंदर हो गया। तो हमने कहा मार्च और जून के अंदर हमने जैद क्रॉप्स लगा दी है। तो ये हमारा एक पैटर्न हो गया है। अब हम एक एक क्रॉप को पढ़ेंगे इसमें कि किस तरीके से है। तो हम एक इसको एक चार्ट के थ्रू पढ़ेंगे ताकि इजीली चीज़ें हमें समझ में आ जाए, ठीक है। अब हम क्रॉप का नाम पढ़ेंगे। देखिए हम इसमें पूरे चैप्टर के अंदर जो है हम लोग पढ़ेंगे पूरा आ, जो एक तो होती है हमारी ग्रेन्स, जो हमारी आ, जो होती है ना ग्रेन क्रॉप्स जो खाने के लिए हम यूज़ करते हैं। अब दूसरी होती है जो ऐसी जो ग्रेन्स के अलावा होती है, कुछ हमारी कमर्शियल कैश क्रॉप्स जिनको कहते हैं उनको है, तो हम उनको अलग अलग पढ़ेंगे। पहले हम ग्रेन्स वाला पढ़ लेते हैं। तो पहली चीज़ आती है जो हमारे India में सबसे ज़्यादा खाया जाता है, जो स्टेपल फूड है हमारे India का, ठीक है, दाल चावल खाना तो उधर ज़्यादा ही है, स्टेपल डाइट है उसकी, ठीक है। हमारे India की स्टेपल डाइट है, सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला चीज़ क्या है, राइस है। ये खरीफ क्रॉप है, मतलब मानसून में इसको किया जाता है, इसकी सोइंग की जाती है। इसको जो टेम्परेचर चाहिए 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, और इसको चाहिए ऐसे एरिया में ये होती है जहाँ पे हाई ह्यूमिडिटी हो। आपने देखा होगा ना चावल की क्रॉप जब लगाई जाती है वो पानी में डूबी हुई रहती है, तो यानी कि रेनफॉल अच्छा खासा चाहिए, तो जहाँ पे 100 सेंटीमीटर बारिश होती है वहाँ पे राइस होता है। राइस खरीफ क्रॉप है एक, 25 डिग्री जो है इसको टेम्परेचर चाहिए, हाई ह्यूमिडिटी चाहिए, साथ ही साथ ऐसे एरिया में होगी जहाँ पे 100 सेंटीमीटर जो है बारिश हो रही हो। सॉइल कौन सी चाहिए, एलुवियल क्लेई सॉइल इसको चाहिए होती है। अब फीचर्स की बात कर लेते हैं, तो हमारे India जो है सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है चाइना से। चाइना हमें यहाँ बीट कर रहा है, बट हमने उसको पॉपुलेशन में बीट कर दिया, ठीक है। तो हर जगह ही चाइना आगे रहेगा हमसे, हम सेकंड नंबर पे हैं। अब जो है हमने कहा फीचर्स के और आगे दूसरे फीचर है, कौन कौन से एरियाज वगैरह में ये मिल रहे हैं, कौन कौन से स्टेट्स कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे हम इसको जो है मेंशन कर देते हैं। ये स्टेट्स, स्टेट्स में देखोगे आसाम हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, उड़ीसा हो गया, यहाँ पे जो है ये राइस की क्रॉप होती है। जो पैडी है यानी कि धान है, यानी कि जो राइस है, उसके जो है हर मतलब एक पूरे ईयर में जब उसको सोइंग की जाती है तो उसके हिसाब से जो है उनको अलग अलग नाम दिया है, और जो है अस, अनम और बोरो, जो ये पैडी क्रॉप्स के ये नाम है, तो आपको याद रखना है ये, क्योंकि कहीं से भी देखिए इस तरह के क्वेश्चन जो हम एमसीक्यूज है वो कहीं से भी बन के आ जाते हैं, तो हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। और ये जो है अस, अनम और जो बोरो है ये और कुछ नहीं है, पैडी क्रॉप्स के टाइप्स है यानी, ठीक है। अब हमने आगे क्या लोकेशन अगर बात करें, अगर मैप के हिसाब से लोकेशन बात करें तो नॉर्दर्न प्लेन्स वाले एरिया में मिल रहे हैं, नॉर्थ ईस्टर्न वाले एरिया जो स्टेट्स है वहाँ मिल रहे हैं हमें, कोस्टल और जो हमने कहा डेल्टेटिक रीजन है वहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि जहाँ बारिश है कोस्टल रीजन वगैरह में पानी की अवेलेबिलिटी है। अब हमने कह रहे हैं कि ऐसे बहुत, अब राइस जैसे बहुत एरिया ऐसे जहाँ पे जो हंड्रेड सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश हो मतलब हो वहीं पर मिलती है, लेकिन अब क्या है इरिगेशन मेथड्स बहुत ज़्यादा डेवलप हो गए, तो कई एरियाज जहाँ पे बारिश कम है लेकिन वहाँ पे क्या है इरिगेशन मेथड्स बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, इसकी वजह से वहाँ पे इरिगेशन के बेसिस पे भी अब जो है राइस वहाँ पे आप सो कर सकते हो। ये हो गया। अब वापस एक बार देख लो, राइस खरीफ क्रॉप है, 25 डिग्री टेम्परेचर चाहिए, फिर हमने कहा ह्यूमिडिटी हाई होनी चाहिए, वहाँ पे एलुवियल क्ले सॉइल होनी चाहिए, 100 सेंटीमीटर बारिश होनी चाहिए। हमारा India जो है सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वर्ल्ड के अंदर चाइना के बाद में, तो फर्स्ट कौन सा होगा, चाइना हो गया है। स्टेट्स कौन कौन से हो गए इसके अंदर, हमने कहा आसाम, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा हो गया है, ठीक है। अब सेकंड जो हमारे यहाँ पे जो ग्रेन यूज़ किया जाता है वो है हमारा वीट। ये एक राबी क्रॉप है, ध्यान रखना, विंटर क्रॉप है ये। यहाँ पे अब जब इसको उगाया जाता है तो सर्दियों में हो रही है, इसका मतलब है कूल ग्रोइंग सीजन होना चाहिए और ब्राइट सनशाइन होनी चाहिए। जब इसको सोइंग की जाती है तब उस टाइम इसको क्या चाहिए, कूल एटमॉस्फेयर चाहिए पूरी जगह, और वहाँ पे मतलब ऐसा नहीं हो कि बिल्कुल ठंडा ही हो, धूप नहीं निकल रही हो, ऐसी जगह पे ये नहीं होगा, जहाँ पे धूप होगी वहीं पे ये होगा। बट इसको बारिश कम चाहिए, यहाँ पे जहाँ पे राइस को हंड्रेड चाहिए, यहाँ पे इसको फिफ्टी से सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर में भी ये आराम से हो जाएगा, ठीक है। अब हमने कहा इसको सॉइल कौन सी चाहिए, एलुवियल सॉइल और ब्लैक सॉइल दोनों में ही हो जाता है ये, ठीक है। अब मेन फूड क्रॉप है हमारे नॉर्दर्न, जो नॉर्दर्न India है उसके अंदर ये बहुत ज़्यादा खाई जाती है हमारे यहाँ पे। आगे हम इस देखते हैं, देखिए ऑब्वियस है कि जहाँ पे हमने कहा कि नॉर्दर्न प्लेन्स है वहाँ पे एलुवियल सॉइल बहुत ज़्यादा होती है, और एलुवियल सॉइल होगी वहाँ पे जो है वीट आराम से हो पा रहा है। तो हमने क्या कहा, हमारा जो नॉर्दर्न प्लेन्स वाला एरिया है यानी कि जो गंगा सतलज वाला जो प्लेन्स है वहाँ पे ये मिलता है, ठीक है। आगे हम देखते हैं, दो चीज़ें हमने बात करी है, एक तो एलुवियल सॉइल और ठीक है, एक हमने बात करी है एलुवियल सॉइल और ब्लैक सॉइल। एलुवियल सॉइल कहाँ मिलती है, नॉर्दर्न प्लेन्स में, और ब्लैक सॉइल कहाँ मिलती है, डेक्कन जो है ना प्लेट्यू हमारा उसके अंदर मिलती है, महाराष्ट्र वाला एरिया जो है। तो हमने कहा क्या कहा, एक तो गंगा सतलज जो प्लेन्स है वहाँ पे मिल रहा है हमें, और दूसरा हमने कहा north east and black soil region of Deccan वहाँ पे मिल रही है। तो यहाँ पे इस इन यहाँ पे जो जो मतलब एरियाज आ रहे हैं वहाँ पे हमें वीट की जो क्रॉपिंग देखने को मिलती है, जिसमें नॉर्दर्न प्लेन्स के तो सारे एरियाज देख लो, जैसे पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, यूपी हो गया, फिर हमने कहा डेक्कन ट्रैप की डेक्कन प्लेट्यू की तरफ आते हो तो एमपी आ गया। तो ये मेन मेन इसके जो है प्रोड्यूसिंग एरियाज है, पंजाब, हरियाणा, यूपी और कुछ पार्ट एमपी का, ठीक है। वीट राबी क्रॉप है, इसको जो सनशाइन चाहिए होता है, पचास से पचहत्तर सेंटीमीटर जो है यहाँ पे रेनफॉल होना चाहिए। एलुवियल सॉइल और ब्लैक सॉइल जहाँ पे होती है वहाँ पे वीट्स हो जाते हैं। हमने हमारे नॉर्दर्न पार्ट में ये सबसे ज़्यादा खाई जाने वाली क्रॉप है। फिर हमने कहा कि जो गंगा सतलज प्लेन्स है, या हमने कहा कि जो डेक्कन वाला जो एरिया है वहाँ पे हमें जो है ये वीट की खेती देखने को मिलती है। पंजाब, हरियाणा, यूपी नॉर्दर्न प्लेन्स वाले और डेक्कन वाले एरिया में एमपी, वहाँ पे हमें ये देखने को मिल रहा है। अब तीसरी सबसे ज़्यादा खाई जाने वाली जो क्रॉप है वो है मिलेट्स। मिलेट्स मतलब होते हैं, मिलेट्स जो है सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशियल वैल्यू होती है इनके अंदर। यहाँ इसमें हम लोग बात करते हैं तो मिलेट्स हमारे पास जैसे ज्वार है, बाजरा है, हमने कहा रागी है, ये जो है हमारे आ, सारे के सारे मिलेट्स होते हैं। अभी जब मैंने आपको खरीफ क्रॉप्स बता रही थी तो मैंने कहा राइस के साथ में मिलेट्स जहाँ हो रहे हैं खरीफ में, तो हमने कहा चाहे वो ज्वार हो, चाहे बाजरा हो, चाहे रागी हो, तीनों ही खरीफ क्रॉप्स हैं। इनको हम तीनों को अलग अलग बता रहे हैं। अब हमने कहा ऐसे एरियाज में होंगे जहाँ पे हाई टेम्परेचर हो, ठीक है, ज्वार, बाजरा और ये सब लोग जो है हमारे यहाँ पे ज़्यादा मिलते हैं। राजस्थान वाले एरिया में इनको ज़्यादा बारिश की ज़रूरत नहीं होती, सबसे बढ़िया बात है, ये लो रेनफॉल वाले एरियाज़ में भी हो जाते हैं।
जो ज्वार है वो जो है लेस फर्टाइल सॉइल में भी हो जाता है, जो मिलेट्स बाजरा है sandy soil shallow black soil में भी हो जाता है, हमारे राजस्थान वगैरह में आराम से मिलता है। लेकिन मिलेट जो रागी है वो मेनली वहाँ पे महाराष्ट्र वाला एरिया में मिल रहा है। तो dry region and red black and sandy loamy and shallow black soil में हमें देखने को मिलता है। अब इनको जो है कोर्स जो है हम लोग ग्रेन्स भी कहते हैं। किसको? मिलेट्स को। कोर्स जो है ग्रेन्स भी कहा जाता है किनको? मिलेट्स को। ठीक है, अब हमने कहा ज्वार, बाजरा, रागी तीनों मिलेट्स हैं, तीनों ही खरीफ क्रॉप्स हैं। इनको जो है जहाँ पे कल्टीवेट हो गए वहाँ पे हाई टेम्परेचर होना चाहिए। लो रेनफॉल वाले एरियाज में भी इजीली हो जाती है। लेस फर्टाइल सॉइल में भी ज्वार आराम से हो रहा है। बाजरा जो है सैंडी सॉइल जो होती है हमारे उसमें भी आराम से उग रहा है। मिलेट्स जो है हमने कहा रेड ब्लैक और सैंडी जो लोमी सॉइल जहाँ मिलती है वहाँ पे हो रहा है। इन सबको मिला के हम जो है कोर्स ग्रेन्स भी कहते हैं। अब ज्वार जो है मॉइस्ट एरिया में उगता है और इसको इरिगेशन बहुत ही कम ज़रूरत होती है और इसके अंदर हाई जो है न्यूट्रिशन वैल्यू होती है। मैंने कहा ना मिलेट्स जो है उनमें हाई न्यूट्रिशन वैल्यू होती है। तीनों में सेम चीज़ें हैं। अब एरियाज देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। महाराष्ट्र है, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश एंड मध्य प्रदेश है। इसमें जो बाजरा है राजस्थान, यूपी, महाराष्ट्र, गुजरात एंड हरियाणा वाले एरिया में हो रहा है। फिर हमने कहा कर्नाटका, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश में रागी हो रहा है। तो इनको चीज़ों को थोड़ा सा हमें याद करते हुए चला, दो दो तीन तीन जगह याद कर लो अच्छे से। ज्वार के लिए हमने कहा जैसे महाराष्ट्र, कर्नाटक और कर लिया हमने जो ये मध्य प्रदेश वगैरह है। फिर हमने कहा इधर राजस्थान, यूपी और महाराष्ट्र इसमें याद कर लो। इसमें आप गए तो कर्नाटका, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, ये सब एरिया याद कर लो। तो रागी वाला ये जो एरिया है ये हमारे से थोड़ा सा अलग वाला एरिया पड़ जाता है। तो इसमें हमने कहा हो गया हमारा सारा का सारा, तीन तीन जगह सबकी याद कर लो, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है। इनके कैरेक्टरिस्टिक तीनों के सेम सेम ही है, तो कोई ऐसा ज़्यादा नहीं है। अब चौथी हमारे पास में जो क्रॉप आ रही है, चौथी क्रॉप हमारे पास में आती है मेज़। ठीक है, अब हमने कहा मेज़ मतलब मक्का, ये हमने कहा ये भी खरीफ क्रॉप है, हमारे राजस्थान बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है इसका। ठीक है, मेज़ का हमने कहा ये खरीफ क्रॉप है, 21 से 27 डिग्री सेल्सियस जो इसको टेम्परेचर चाहिए। तो ऑब्वियस है कि हमारे राजस्थान में टेम्परेचर की तो कोई कमी नहीं है और बारिश हमारे यहाँ पे इतनी ही होती है, 50 से 100 सेंटीमीटर वाली है। फिर हमने कहा ये जो है फूड और फॉडर दोनों क्रॉप्स है। फूड मतलब जो इंसान खाते हैं उनको, और फॉडर्स के लिए इससे क्या हो जाता है, चारा अवेलेबल हो जाता है। तो ये जो मेज़ है वो फूड और फॉडर दोनों के रूप में यूज़ की जाती है और ये एलुवियल सॉइल जो है वहाँ पे अच्छे से ग्रो करती है। ठीक है, तो एलुवियल सॉइल वाला एरिया हमने कौन कौन सा देख लिया है, यूपी, बिहार, आ, पहले तो आप नॉर्दर्न प्लेन्स वाला एरिया याद रख लो, यूपी बिहार वाला। ठीक है, फिर उसके बाद में हम लोग देखेंगे इसमें यूपी हो गया, बिहार हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, तेलंगाना हो गया, एमपी हो गया और कर्नाटका हो गया। ठीक है, हमारा राजस्थान सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है इसका। आगे हम चलते हैं, फिर है पल्सेस।
सबसे ज़्यादा कल्टीवेट भी करते हैं हम और सबसे ज़्यादा इसको खाते भी हैं। हमारे यहाँ पे दाल चावल खाने का तो रिवाज ही है, ठीक है। तो राबी क्रॉप है, पल्सेस जो है राबी क्रॉप्स है। हमने कहा क्या कहा, ये जो है ड्राई कंडीशन में भी सर्वाइव कर जाती है, उसको बहुत कम मॉइस्चर की ज़रूरत होती है, मतलब ड्राई कंडीशन में भी इजीली ये उग जाती है। और इसके अंदर हम क्या कह रहे हैं, इससे अगर मान लो आप जैसे एक क्रॉप उगाई आपने, फिर उसके बाद में आप पल्सेस लगा देते हो, तो उससे क्या होगा, जो सॉइल की फर्टिलिटी खत्म हुई है ना, जो वो वापस से वो सॉइल रीगेन कर लेती है। तो इसका मतलब ये हो गया यहाँ पे। फिर हमने कहा India is the largest producer and consumer of pulses in the world. मैंने कहा सबसे ज़्यादा उगाते भी हम हैं और सबसे ज़्यादा कंज्यूम भी हम लोग ही करते हैं। अब हमने कहा बहुत सारी दालें हैं, आपको पता ही है, मूंग है, तुहर है, पीस है, ग्राम है, जो है सबसे वो है हमारे यहाँ पे सारी दालें उगती है और सबसे ज़्यादा बड़ा सोर्स है ये किसका, प्रोटीन का, ठीक है। अब कौन कौन से एरियाज में होगी, तो मध्य प्रदेश है, यूपी है, राजस्थान है, महाराष्ट्र है और कर्नाटका है, ठीक है। ये चीज़ें हमें ध्यान रखते हुए चलना है। तो ये हमने सारी सारी हमारे जो है हमारी क्रॉप्स ऐसी जो हम खाते हैं उनके बारे में हमने पढ़ लिया है। इसके अंदर आप लोगों को ज़्यादा टेंशन नहीं ले, आप दो तीन बार पढ़ोगे आपको सारी चीज़ें याद हो जाएगी अच्छे से, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। स्टेट्स के बारे में है, सॉइल अगर आपको याद है रिसोर्सेज वाले चैप्टर से तो आधा तो आपका वैसे ही मैटर कंप्लीट हो जाता है। एलुवियल सॉइल वाला एरिया हमें पता है, ब्लैक सॉइल वाला हमें एरिया पता है, तो इन एरियाज़ में बस आपको स्टेट्स देखते हुए चलना है और आप उसको अपने आप ईजिली कर पाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई है। अब हमने कहा food crops other than grains, हमने ऐसी सारी चीज़ें जो हम खाने के अलावा जो है हम कौन सी यूज़ कर रहे हैं जो ग्रेन्स नहीं है। ग्रेन्स हो गई सारी क्रॉप्स वगैरह हमने पढ़ ली है। अब इसके बाद में अगर ऐसी सारी क्रॉप्स जो है हमने अब जो है जिसमें शुगर केन आ गया, टू टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, ये सारी की सारी चीज़ें हम इसमें देखेंगे। तो इसके बाद हमने कहा शुगर केन के बारे में पढ़ते हैं, तो India is the second largest producer of sugar cane only after Brazil. तो फर्स्ट नंबर पे कौन है, ब्राज़ील है, और सेकंड नंबर पे हमारा India हो गया, ठीक है। तो शुगर केन में हमारा नंबर कौन सा है, सेकंड है हमारे यहाँ पे। फिर हमने कहा ये सॉरी मेज, मैंने थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया, मेज का राजस्थान नहीं है, ग्राउंड नट का है, ठीक है। इसमें हमारे ग्राउंड नट है, थोड़ा सा आ, थोड़ा सा वो हो गया था। तो सेकंड लार्जेस्ट हमने कहा India हमारा जो चाइना के बाद में हम देखते हैं तो हमारे यहाँ ग्राउंड नट भी सबसे ज़्यादा होता है, और राजस्थान के अंदर ग्राउंड नट बहुत अच्छा होता है, मतलब है ना। ग्राउंड ग्राउंड नट जो अगर हम India के स्टेट्स वाइज बात करें तो स्टेट राजस्थान में सबसे ज़्यादा होती है। तो अब हमने कहा ग्राउंड नट के मामले में देखें तो हम लोग कौन से नंबर पे, फर्स्ट नंबर पे चाइना है, सेकंड नंबर पे India है, ठीक है। अब India was the third largest production, हाँ ये हो गया, India was the third largest producer of in the world after Canada and China. किसका, जो सारी अदर क्रॉप्स है ना उनके अंदर। अब फूड क्रॉप्स देखो, शुगर केन हो गई है, टी हो गया है, हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स हो गई है, कॉफ़ी हो गया, ऑयल स्वीट। अब देखो इसमें क्या है, शुगर केन आपको पता ही है, तो ये आपको पता ही है। हॉर्टिकल्चर क्या होता है? हॉर्टिकल्चर को देख के घबराना नहीं है। हॉर्टिकल्चर मतलब जो वेजिटेबल्स और जो हमारे फ्रूट्स कल्टीवेट किए जाते हैं तो वो जो तरीका होता है उसको हम हॉर्टिकल्चर कहते हैं। फ्रूट्स ऑफ जो वेजिटेबल्स जो होती हैं उनका कल्टीवेशन हॉर्टिकल्चर कहलाता है, ठीक है। फिर हमने कहा कॉफ़ी है, ऑयल सीड्स है, जिसमें ऑयल सीड में ग्राउंड नट हो गया, मस्टर्ड हो गया, कैस्टर सीड्स हो गया। तो हमारे बहुत सारे ऐसे हम लोग जो है ऑयल सीड्स उगाते हैं जिससे हम लोग तेल बनाते हैं आगे, ठीक है। अब हमारे यहाँ पे सारी पल्सेस उगाई जाती है, देखो तुहर है, उड़द है, मूंग है, मसूर है, पीस है, ग्राम है। जो भी ये ध्यान रखने ना, India ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। India is the largest producer of oil oil seeds in the world. India सबसे ज़्यादा ऑयल सीड्स प्रोड्यूस करता है, India सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है वर्ल्ड का, ठीक है, हमें याद रखना है। फिर हमने कहा कि जो हमारे यहाँ पे जो प्रोड्यूस होते हैं इसके अंदर देखो मूंगफली का तेल आपने सुना होगा, सरसों का तेल आपने सुना होगा, कोकोनट का तेल सुना होगा, तिल का तेल सुना होगा, सोयाबीन का तेल सुना है आपने, अलसी जो कैस्टर और सीड्स होते हैं उनका आपने सुन रखा होगा, कॉटन सीड्स का सुन रखा है। ये सब चीज़ें आप लोगों ने सुन रखी होगी। तो ये सारे के सारे हमारे पे लिनसीड है, सनफ्लावर है, इन सब तरह के हम जो है इन ऑयल सीड्स का प्रोडक्शन हम लोग यहाँ पे करते हैं, ठीक है। हम लोग इनको बहुत पर्पसेस के लिए यूज़ करते हैं, खाना वाना बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं, ये एडिबल ऑयल्स होते हैं, खाना बनाने में हम इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब अब हमने कहा जो ऑयल सीड्स होते हैं उनके मेनली दो यूज़ होते हैं, एक तो एडिबल होते हैं, खाना वाना हम लोग इसमें बना सकते हैं, सब्जी उब्जी बनाते हैं जो हो सकते हैं। दूसरा हमने कहा ये जो है रॉ मटेरियल्स होते हैं, इससे क्या बोलते हैं हम लोग, इसके थ्रू हम लोग, आपने देखा होगा ना बहुत सारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनका भी होता है, जैसे इनसे ऑयल सीड से एक तो आपने तेल बना लिया खाने में यूज़ करो, दूसरा आपने सोप्स में यूज़ करते हो, कॉस्मेटिक्स में यूज़ करते हो, ऑइंटमेंट्स वगैरह में यूज़ करते हो, तो मतलब इनके दो यूज़ हो जाते हैं, खाने में भी यूज़ हो रहे हैं और मल्टीपर्पज़ इसका यूज़ है कि ये सब चीज़ें भी हम बना पा रहे हैं। हमने कहा ग्राउंड नट जो है एक खरीफ क्रॉप है और हमने कहा हमारे यहाँ पे सबसे ज़्यादा होती है, तो इसकी वजह से क्या है half of the major oil seeds जो है इसी से बनाए जाते हैं। हमने कहा ग्राउंड नट का यह यूज़ होता है कुकिंग पर्पज से आप यूज़ कर रहे हो, रॉ मटेरियल जो सोप कॉस्मेटिक्स वगैरह बना रहे हो। हमने कहा India सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है हमारे यहाँ पे, ठीक है। अब आगे आ जाओ टी पे। अब टी जो है प्लांटेशन क्रॉप है, आपको पता है ये बेवरेज क्रॉप होती है, पेय पदार्थ है ना हमारे यहाँ पे। चाय जो है बड़े रसिए हैं अपने India के अंदर, जो चाय के इतने शौकीन हैं यहाँ पे रहने वाले, तो मतलब हर सबकी दिन की शुरुआत चाय के साथ में ही होती है। तो हमने कहा कि हम लोग तो इनको जानते ही नहीं थे, हमें तो ब्रिटिशर्स जब हमारे यहाँ आए ना तो उन्होंने बताया हमें चाय के बारे में, ठीक है।
अब हमने कहा जो मैंने अभी अब आपको हम जब प्लांटेशन डिस्कस कर रहे थे तब हमने कहा ना ये जो प्लांटेशन होता है ये लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री होती है, इसमें बहुत ज़्यादा लेबर्स की हमें रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। अब हमने क्या कहा, सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है टी का India चाइना के बाद, तो फर्स्ट हो गया चाइना और सेकंड हो गया India, ठीक है। आगे चलते हैं हम, टी कल्टीवेशन जो है हमने कहा प्लांटेशन Agriculture होता है, ठीक है, हमने बात मान ली है। बेवरेज क्रॉप है जो India में ब्रिटिशर्स के आने के बाद में स्टार्ट हुई थी, जब ब्रिटिशर्स ने आके हम पे जुल्म किए, हमसे ज़बरदस्ती आसाम वगैरह में काम करवाते थे, उसमें थे। अब हमने कहा क्लाइमेटिक कंडीशंस की देख लें तो ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट में पाए जाते हैं, ठीक है। हमने कहा आसाम वगैरह हो गया, वहाँ पे टी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। अब सॉइल टाइप देखोगे आप तो डीप और फर्टाइल सॉइल हमें चाहिए होगी, वेल ड्रेन्ड सॉइल हमें चाहिए होगी, ऐसे हर किसी में ये नहीं हो सकती है। ह्यूमस वहाँ पे होना चाहिए। ह्यूमस क्या होता है, जो फर्टाइल एलिमेंट होता है सॉइल के अंदर, वो ह्यूमस होता है, ठीक है। एंड ऑर्गेनिक मैटर्स हमें मतलब वहाँ पे ऐसी सॉइल होनी चाहिए जो मतलब बहुत अच्छी फर्टाइल हो, उसमें वेल ड्रेन्ड भी हो, उसमें ह्यूमस भी प्रेजेंट हो, ऑर्गेनिक मैटर्स भी उसमें हो, और जो रेनफॉल कैसा होना चाहिए, शावर्स के रूप में फ्रिक्वेंटली होता रहता है। तो हमने कहा आसाम है, वेस्ट बंगाल है, केरला है, तमिलनाडु है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, आंध्रा है, मेघालय है, त्रिपुरा है, इन सब में ये हमारे टी उगती है। आसाम, वेस्ट बंगाल, केरला, तमिलनाडु, तीन चार नाम आपको बहुत अच्छे से नाम रखे। तो वैसे ही आसाम और वेस्ट बंगाल तो सबको पता होता है, तो एक दो नाम और याद कर लेना। क्लाइमेटिक सिचुएशन देखिए, किसी को भी पकड़ के ये उसकी क्लाइमेटिक सिचुएशन कुछ भी पूछा जा सकता है अपने से, तो हमको हर चीज़ को ध्यान में रखते हुए चलना है। कॉफ़ी के बारे में जानो, कॉफ़ी हम लोग तो बिल्कुल नहीं जानते थे, हमें तो जो है बाद में बताया गया था कि हाँ ऐसी कॉफ़ी जैसी भी चीज़ होती है, तो हमारे यहाँ पे जो वहाँ से यमन से हमारे यहाँ पे आई थी, ठीक है। तो फिर हमने यहाँ पे कल्टीवेट करना स्टार्ट किया। हमने क्या, ब्रिटिशर्स ने करवाया हमसे। अब हमने कहा Indian coffee is known in the world for its good quality, मतलब हमारे यहाँ की जो कॉफ़ी होती है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, ठीक है। हमने क्या कहा, अगर हम लोग 2014 की बात करते हैं तो हम जो है प्रोड्यूस करते हैं 3.5% पूरे वर्ल्ड का कॉफ़ी, ठीक है। तो कॉफ़ी जो हमारे यहाँ पे बहुत अच्छी खासी इसकी होती है। तो अरेबिका जो वैरायटी होती है ना वो सबसे बेस्ट होती है, ठीक है। तो वो उसकी मतलब जो अरेबिका एक वैरायटी है वो हमारे India में जो है कल्टीवेट की जाती है और ये इसकी बहुत मांग है दुनिया के अंदर, ठीक है। अब हमने कहा अब हमारे यहाँ पे जो है बाबा बुदान हिल्स में सबसे पहले जो है इसका कल्टीवेशन स्टार्ट किया गया था, ठीक है। ये चीज़ हो गई, मतलब यमन से यहाँ पे आई, फिर हमने बाबा बुदान जो हिल्स थी वहाँ पे हमने इसको कल्टीवेट करना स्टार्ट किया। तो बाबा बुदान हिल्स जो है हम अच्छे से याद रखना है एमसीक्यू पर्पज से, ठीक है। आगे चलते हैं हम हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर मैंने बता दिया वेजिटेबल और उनसे कनेक्टेड है। इंटेंसिव कल्टीवेशन होता है वेजिटेशन का, फ्रूट्स का और फ्लावर्स क्रॉप्स का। अब हमने कहा वेजिटेबल्स, हर तरह की वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, मतलब ऐसा एक एरिया जिसमें आप केवल वेजिटेबल्स उगा रहे हो, फ्रूट्स उगा रहे हो या फिर फ्लावर क्रॉप्स उगा रहे हो मार्केट के लिए, तो वो हॉर्टिकल्चर के अंदर आता है।
तो हमारा India जो है ना, India इज द अब हमने कहा India was the second largest producer of fruits and vegetable. India जो है वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फ्रूट्स और वेजिटेबल का। सब ये चाइना हर जगह हमसे आगे आके खड़ा हो जाता है, फर्स्ट तो चाइना है और सेकंड हम है, ठीक है। तो ये चीज़ें हुई। फिर उसके बाद में आती है नॉन फूड क्रॉप्स, ऐसी क्रॉप्स जिनको हम खाने में यूज़ नहीं करते हैं लेकिन उनका कमर्शियल पर्पज से बहुत ज़्यादा यूज़ है, तो हमारे India में वो कल्टीवेट की जाती है। रबर मलेशिया में सबसे ज़्यादा होता है। फिर हमने कहा कि रबर जो है बहुत बड़ा एक मेजर इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल है, ये इक्वेटोरियल क्रॉप होती है, ठीक है, बट अंदर स्पेशल बहुत मतलब इसको उगाते हैं ना तो बहुत बस मतलब स्पेशल कंडीशंस इसके लिए रखी जाती है। इसके अलावा जो कॉटन है, हमने कहा जूट है, हेम्प है, नेचुरल सिल्क है, ये भी जो है हमारे यहाँ पे जो है उगाई जाती है। और ये सारी की सारी जो है फाइबर क्रॉप्स है, कैश क्रॉप्स है, जिनका एक ही पर्पस होता है कि पैसा कमाना है हमें, ठीक है। India के अंदर हमारे बहुत ज़्यादा है कॉटन इंडस्ट्रीज़, आपको पता है हमारे यहाँ पे बहुत है, ठीक है। जो जो हमने आगे कहा जूट है, इसको गोल्डन फाइबर कहा जाता है क्योंकि पहले ये बहुत मतलब महंगा बहुत ज़्यादा हुआ करता था। पहले हमारे यहाँ पे सिंथेटिक तो कोई चीज़ें होती नहीं थी ना, नायलॉन वगैरह तो हम जानते ही नहीं थे, सिंथेटिक कोई भी फाइबर्स हम जानते नहीं थे, तो हम जूट ही जिससे सारी रस्सियाँ वगैरह बनाई जाती थी ना, तो रस्सियाँ वस्सियाँ के लिए काम में यूज़ होता था, बट ये कॉस्टली बहुत ज़्यादा था। बट अब क्या है, हमारे पास में ऑप्शंस अवेलेबल है, तो अब हम जूट को हमने रिप्लेस कर दिया था, अब ज़्यादा जगह हमारे पास में सिंथेटिक फाइबर्स आ चुके हैं। आपको पता है नेचुरल सिल्क कैसे प्रोड्यूस किया जाता है, तो हमने कहा ये जो है किससे प्रोड्यूस किया जाता है, ये जो सिल्क ककून्स होते हैं ना उनके थ्रू, जो ककून्स होते हैं उनको रेयर करा जाता है, फिर उनसे सिल्क बनाया जाता है। ये सारी सारी चीज़ें हो रही है। जो भी एक एक लाइन बताई जा रही है ना, थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा क्योंकि हमें एमसीक्यू कहीं से पूछा जाता है। तो जूट को हम गोल्डन फाइबर कहते हैं, ठीक है, जूट को हम गोल्डन फाइबर कहते हैं। ज्योग्राफिकल कंडीशन जो इसके लिए चाहिए होगी वो हमने कहा ये ड्रेन्ड फर्टाइल सॉइल में होता है, सबसे ध्यान रखना। जो ऐसे एरियाज जहाँ पे फुल पानी होता है वहाँ पे होगा, यानी कि मोस्टली जहाँ पे फ्लड प्लेन्स होते हैं वहाँ पे हमें मिलेगा, क्योंकि आपको पता है फ्लड प्लेन्स होते हैं तो उसके पास वाली जो आ, वो सॉइल होती है बार बार रिन्यू होती है। खादर और भांगर पड़ा था ना, उसके तरह यहाँ पे जो है ये रिन्यू होती रहती है। हाई टेम्परेचर यहाँ पे चाहिए होता है, जहाँ पे हाई टेम्परेचर होगा वहाँ पे हमें जो है जूट आराम से हम वहाँ ग्रो कर सकते हैं। अब जूट किस किस पर्पज से यूज़ आता है, हमने कहा इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं हम लोग इतनी चीज़ें, क्योंकि इसका बहुत सारा यूज़ है। कैसे यूज़ है, इससे क्या होता है, हम लोग जो गमी जो बैग्स बनाते हैं, मैट्स बनाते हैं, रोप्स बनती है, यार्न बनते हैं, कार्पेट्स बनते हैं, ये सारी सारी इसकी चीज़ें बनती है, इसलिए हम लोग इसको ग्रो करते हैं। मैंने कहा पहले तो इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड थी क्योंकि हमारे पास इसकी रिप्लेसमेंट नहीं था, अब रिप्लेसमेंट बहुत सारे सिंथेटिक फाइबर्स में आ गया, तो अब थोड़ा सा इसका यूज़ कम होने लगा है। अब इसके ये तो हमने बात करी यूज़ क्या है, अब इसका ज्योग्राफिकल हम लोग बात करते हैं, तो अब हम नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। ये तो हो गया हमारा जूट कंप्लीट, अब हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट शुगर केन की तरफ। नेक्स्ट हम चलते हैं हमारे शुगर केन की तरफ, ठीक है। तो ज्योग्राफिकल कंडीशन आप देख लो, एक तो ये ट्रॉपिकल है और सब ट्रॉपिकल दोनों में उग जाता है। मेनली हमने कहा यूपी वाले एरिया में बहुत ज़्यादा उगता है। ह्यूमिड वहाँ पे क्लाइमेट होना चाहिए, हॉट क्लाइमेट होना चाहिए, टेम्परेचर मतलब 24 डिग्री सेल्सियस से लेकर 27 तक होना चाहिए। अब यहाँ पे देख लो, ये ऐसी क्रॉप है, इसको ग्रो होने में एक पूरे एक साल का टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे हमने कहा 24 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस तक वहाँ टेम्परेचर होना चाहिए। रेनफॉल की अगर बात करते हैं तो 75 से लेकर 100 सेंटीमीटर तक बीच में रेनफॉल होना चाहिए। हमने कहा ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल दोनों टाइप की क्रॉप है ये। यहाँ पे जो है ऐसे एरिया में कल्टीवेट होती है जहाँ पे हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट होता है, टेम्परेचर 24 से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए और हैवी रेनफॉल जो है, मतलब हम लोग एनुअल रेनफॉल की अगर बात करते हैं तो 75 से लेकर 100 डिग्री सॉरी 100 सेंटीमीटर होना चाहिए। अब अगर हम सॉइल की बात करें यहाँ पे तो ये किसी भी टाइप की सॉइल में उग जाता है, तो हमने ऐसा नहीं है कि ऐसी ही चाहिए हमें। तो नॉर्थ इंडिया में जैसे हमने कहा यूपी है, बिहार है, पंजाब है, हरियाणा है, यहाँ पे बहुत अच्छा खासा शुगर केन वहाँ पे कल्टीवेट होता है। ज्योग्राफिकल कंडीशन की बात करते हैं हम कॉटन के लिए। अब अब नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कॉटन। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कॉटन। अब हमने कहा इसको जो है देखिए ये कि जो ब्लैक सॉइल होती है उसी में ये कल्टीवेट होती है। जब हमने वो चैप्टर पढ़ा उसमें चैप्टर में आएगा कि जो ब्लैक सॉइल है जिसको वो जो डेक्कन ट्रैप में पाई जाती है, उस ब्लैक सॉइल को कॉटन सॉइल भी कहा जाता है क्योंकि उसी सॉइल के अंदर हमारा कॉटन जो है कल्टीवेट होता है। अब हमने कहा सॉइल हमें पता चल गई। अब हमने कहा ऐसे एरिया में होगा जहाँ हाई टेम्परेचर होता है, ठीक है, हाई टेम्परेचर होना चाहिए और उसको क्या है बिल्कुल बारिश की अगर बात की जाए तो ज़्यादा बारिश नहीं होनी चाहिए। लाइट रेनफॉल वाले एरिया में होता है इरिगेशन, या फिर आप इरिगेशन के थ्रू वहाँ कल्टीवेशन कर लो, या फिर आप क्या कर सकते हो वहाँ पे लाइट रेनफॉल वाले एरिया में हो सकता है। अब इसको जो है 210 फ्रॉस्ट फ्री डेज चाहिए होते हैं, ब्राइट सनशाइन सनशाइन चाहिए होती है, मतलब ऐसे एरियाज जहाँ पे 210 दिन में कल्टीवेट होकर फसल तैयार होगी हमारे सामने, फ्रॉस्ट फ्री डेज होने चाहिए, ठीक है, और सनशाइन भी वहाँ पे अच्छी खासी होनी चाहिए, तब भी कॉटन वहाँ पे होगी। अब जैसे मैंने कहा सेरीकल्चर, सेरीकल्चर का मतलब क्या होता है?
सेरीकल्चर का मतलब होता है rearing of silk worms. Silk worms को रेयर करना ही सेरीकल्चर कहा जाता है। जैसे हॉर्टिकल्चर है, सेरीकल्चर है, कल्ट जो हमने कहा हमारा Agriculture है, इसी तरह ये भी एक कल्टीवेशन है जिसमें हम लोग कहते हैं rearing of silk worms for the production of silk fibre. हमें सिल्क वॉर्म्स को हम क्या करते हैं, उनको हम रेयर करते हैं किसके लिए, ताकि हमें सिल्क फाइबर मिल सके। तो हमने कहा India का नंबर आता है सेकंड, फर्स्ट नंबर पे फिर से चाइना है, तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है हमारा India में। आगे हम चलते हैं, हॉर्टिकल्चर हमने बात कर ही ली, सारे के सारे जो फ्रूट्स वगैरह कल्टीवेट होते हैं वो। अब देखिए ये सब है Agriculture हमारा अच्छा खासा है, हम सेकंड नंबर पे आ रहे हैं, हम खूब Agriculture हम लोग करे जा रहे हैं, सब चीज़ें हमारे पास में है। फिर भी आपने हमारे जो बहुत सारे किसान परेशान हैं, वो एरिया उनको बहुत सारी ऐसी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। तो उसके लिए कौन-कौन से ऐसे टेक्नोलॉजिकल और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स जो है हमारी सरकारें लेके आई है, वो हम चीज़ें देखते हैं। क्योंकि हमने कहा two third of the population हमारी किस में एंगेज है, वो Agriculture में एंगेज है। Agriculture में एंगेज है तो उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, यानी कि हमारी सिक्सटी परसेंट जो पॉपुलेशन है वो Agriculture कर रही है और उनको बहुत सारी चीज़ों का जो मतलब उनको परेशानियाँ हैं। ठीक है, तो सरकारों ने बहुत सारी, हमारी गवर्नमेंट ने बहुत सारी चीज़ें इनके लिए करी हैं। कलेक्टिवाइजेशन, कलेक्टिवाइजेशन का मतलब होता है कि उनके बहुत सारे जो खेत, खेत वगैरह थे उनको सबको एक साथ जोड़ के उनको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई है। जो सोशलिज्म वाला फैक्टर था उस तरीके से खेतों को जोड़ा गया और फिर सब, सबको इक्वली वहाँ पे क्या दिया गया था, उनको प्रॉफिट्स दिए गए थे। फिर उन्होंने क्या किया, जो कंसोलिडेशन जो होल्डिंग्स थे लोगों के पास, ज़मींदारों के पास में जो चीज़ें थी उनको वापस से उनको दिया गया, अलग लोगों लोगों में बांटा गया उनको सबको। मतलब कि ऐसा था पहले सबके पास प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ हुआ करती थी, फिर उन सारी प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ को क्या किया गया, कंसोलिडेट किया गया और फिर वहाँ पे उनको पीजेंट्स को दिया गया था। फिर उन्होंने क्या करा गया कि जो ऑपरेशन वो चल रहे थे, मतलब लोगों को बहुत हेल्प करी, लेकिन उन्होंने क्या करा, पहले ज़मींदारी सिस्टम हुआ करता था, आपको पता है ना, फ्यूडल सिस्टम या ज़मींदारी सिस्टम हमारे यहाँ पे होता था, एक हेड होता था उसके अंडर में सब लोग पीजेंट्स वगैरह काम किया करते थे। अब जो है इन सब चीज़ों को अबॉलिश कर दिया गया कि अब ज़मींदारी सिस्टम जैसी कोई भी चीज़ नहीं है, अब जो वहाँ पर काम कर रहा है सब उसके मालिक है। ठीक है, तो ऐसी सारी चीज़ें की गई ताकि लोगों को जो Agriculture में एंगेज लोग हैं उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इसका फ़ायदा मिल सके। ठीक है, उनको उनको सब चीज़ों में प्रायोरिटी दी गई थी यहाँ पे। इसी तरह से आपने ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ा था कि जो हाँ नाइनटीन सिक्सटीज़ के अंदर जो अचानक से एक प्रोडक्शन, वीट और राइस के प्रोडक्शन में उछाल आपको देखने को मिला था, जिससे क्या हुआ था कि एच वाई वी सीड्स आपने यूज़ करे थे, फर्टिलाइजर्स यूज़ करे थे, उससे प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। उसी तरह से वाइट रेवोल्यूशन था जिसको ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी जाना जाता था, इस, इसको भी यूज़ किया गया था, जो कि डेयरी प्रोडक्ट्स और मिल्क के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए यहाँ पे चीज़ें की गई थी। बहुत सारे कॉपरेटिव सोसाइटीज़ जो थी उन्होंने इसको स्टार्ट किया था।
वर्गीस कुरियन जो थे वो इसके जन्मदाता थे, ठीक है। हमने यहाँ पे देखा ग्रीन रेवोल्यूशन में क्या हुआ था, क्रॉप्स में क्या किया गया, उन्होंने बहुत सारे यहाँ पे इनपुट्स वगैरह दिए, टेक्नोलॉजीज वगैरह यूज़ करी, जिसकी वजह से क्या हुआ था, बहुत ज़्यादा हमें जो है प्रोडक्शन में उछाल देखने को मिला। वैसे ही वाइट ये जो था हमारा वाइट रेवोल्यूशन था, इसके अंदर भी क्या था, मिल्क प्रोडक्शन को जो है मतलब बढ़ाने के लिए जो है टेक्नोलॉजीज़ को और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स स्टार्ट किए गए थे यहाँ पे। ग्रीन रेवोल्यूशन जो है क्रॉप प्रोडक्शन से था, राइस से और उनसे रिलेटेड था, वीट से, और वाइट रेवोल्यूशन जो है डेयरी प्रोडक्ट्स और मिल्क से रिलेटेड था। अब ये तो सारी की सारी चीज़ें जो है गवर्नमेंट स्टार्ट कर रहे थे, इसी तरह कुछ इंडिविजुअल लोग भी थे जो इस तरह के कर रहे थे। तो हम एक पढ़ेंगे ब्लडलेस जो हमारा एक रेवोल्यूशन था। हाँ, वैसे तो इंडिया के हाँ, मतलब ब्लडलेस, हमें ब्लड वाले तो कम ही रेवोल्यूशन देखने को मिलते हैं, तो एक ब्लडलेस जो रेवोल्यूशन है वो हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे एक वर्ड पढ़ रहे हो आप, भूदान, और दूसरा है ग्रामदान। भूदान क्या होता है, भू मतलब होता है कि लैंड, ठीक है, लैंड को दान देना या डोनेट करना, और उसी तरह ग्राम यानी कि विलेज को दान देना या डोनेट करना, तो इसके अंदर यही हुआ था। तो विनोबा भावे जी जो थे वो महात्मा गांधी के बहुत बड़े फॉलोवर थे, ठीक है। उन्होंने जब देखा कि लोगों के पास में आ, मतलब अब लोग Agriculture करना जानते हैं बट उनके पास में लैंड नहीं है, तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने लोगों से रिक्वेस्ट करी, जो भी ज़मींदार थे, जो बड़े बड़े थे, उनको रिक्वेस्ट करी कि अगर आपके पास बहुत सारी ज़मीन है तो आप इन लोगों को दे दीजिए, ताकि उसमें बहुत ज़्यादा क्या कल्टीवेशन करे, Agriculture करे और अपने परिवार को पाले। तो ये ऐसा रेवोल्यूशन यहाँ पे था, ठीक है। तो एस्टेब्लिशमेंट ऑफ, अब गवर्नमेंट ने करा है Indian Council of Agriculture Research. तो ये भूदान और ग्रामदान यही था जो विनोबा भावे जी ने इनिशिएटिव लिया था और लोगों को समझाया था कि आप अपनी ज़मीनें इस तरीके से दान दे दो। तो बड़े बड़े गांव तक दान दे दिए गए थे ताकि लोग वहाँ पे कल्टीवेशन कर सकें। उसके बाद में आई सी ए आर एस का फुल फॉर्म देख लेना आप लोग, इंडियन काउंसिल ऑफ जो है एग्रीकल्चरल रिसर्च। अब हमने कहा इसके तहत जो है बहुत सारे एग्रीकल्चरल जो है यूनिवर्सिटीज़, ताकि लोगों को बताया जा सके कैसे आप अपना Agriculture बढ़ा सकते हो, कैसे कौन से तरीके से अपना सकते हो जिससे आपका जो प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ सके, जो जो ब्रीडिंग सेंटर्स है मतलब ऐसे जिससे आप बहुत सारे एनिमल्स को ब्रीड को पाल सकते हो, हॉर्टिकल्चर किस तरीके से आप डेवलप कर सकते हो, कौन सी ऐसी फसलें हैं कौन सी क्रॉप्स में हो सकती है, मतलब पूरी नॉलेज उनको बाकायदा दी जाने लगी है, ताकि इससे क्या हो लोग बाग ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर हो, लोगों को ज़्यादा नॉलेज हो इसके बारे में, और वो जितनी मेहनत कर रहे हैं उसका उनको फ़ायदा भी मिले, ठीक है। अब हमने कहा अभी इतना सब कुछ होने के बावजूद अब देखो क्या होता है, अभी खूब अच्छी फसल वगैरह उगा दी, लेकिन क्या होता है जब सीज़न जो है हमने कहा मौसम अगर हमारे से रूठ जाए तो उस टाइम में पता चला बहुत तेज़ बारिश हो गई, फसल ख़राब हो गई, हमने कहा सूखा ही पड़ गया बारिश से, ये चीज़ें भी होने लगी। तो बहुत सारी फोरकास्ट जो चीज़ें थी उनके बारे में भी बताया गया उनको कि इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, फोरकास्ट वगैरह देख के भी जो है देख सकते हो कि हाँ भाई आन, भाई बारिश कित कब आने वाली है। अगर हो सकता है किसी इंसान मतलब जो फार्मर है उसने अपनी फसल काट के बाहर ही पटक रखी हो और बारिश आने के अंदेश अंदेशा हो, तो उस केस में जो है उनके लिए इस तरह का वेदर फॉरकास्ट भी जो है वहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया ताकि लोगों को पता रहे कि कब बारिश हो सकती है और वो उनको सेफली रख सके। अब उसके बाद में हम देखते हैं, अब गवर्नमेंट ऑफ India है उसने क्या है बहुत सारी मॉडर्न टेक्निक्स भी यहाँ पे यूज़ करी है। उन्होंने क्या करा है कि भाई लोग इतना मैनुअली इतनी मेहनत करते हैं और उसका उनको फ़ायदा नहीं मिलता है, तो कई सारी चीज़ें जो है उन्होंने ए I S C R जो है उन्होंने इंट्रोड्यूस करी है, बहुत सारी हमने ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे, ठीक है। अब हम कहते हैं India जो हम बात कर रहे हैं जो रूरल पॉपुलेशन है 83.3 करोड़, अब हमने कहा 83.3 करोड़ लोग जो हैं वो किस में लगे हुए हैं, वो मोस्टली सारे के सारे जो है उसमें लगे हुए हैं कि हम लोग जो इस Agriculture लैंड में ज़्यादा से ज़्यादा कल्टीवेट करें, हमें बहुत फ़ायदा हो और हम आगे बढ़ सकें। तो मतलब Agriculture को वो बहुत ज़्यादा मेहनत से कर रहे हैं बट उतना उनको फ़ायदा नहीं मिल पा रहा। तो उसमें क्या होता है, तो उनको जो है गवर्नमेंट है वो बहुत हेल्प देती है। अगर मान लो बारिश नहीं होती, आपकी फसल ख़राब हो जाती है, तो आपको मुआवजा वगैरह भी दिया जाता है और आपको जो फर्टिलाइज़र्स हैं या हमने कहा इंसेक्टिसाइड्स है वगैरह है उन पर सब्सिडी भी दी जाती है, जिसकी वजह से आपको वो कम प्राइजेस में अवेलेबल हो जाते हैं। तो ये सारी की सारी कोशिश जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट कर रही है। इसके अंदर हमने कहा कि इम्पोर्ट जो ड्यूटीज़ लगती है, जो टैक्सेस वगैरह लगते हैं Agriculture प्रोडक्ट्स पे, उनको भी कम करने की वहाँ पे कोशिश की जा रही है। अब हमने कहा अब हमने कहा उनको लोगों को ऐसा समझाया गया कि आप जो नॉर्मल cropping patterns अपना रहे हो, जिसमें आप सीरियल्स वगैरह ये सब चीज़ें कर रहे हो, उसमें आप क्या कर सकते हो, अलग अलग टाइप की क्रॉप एक साथ लगा सकते हो। तो ये सब चीज़ें जो है उनको समझाई जा रही हैं वहाँ पे। तो गवर्नमेंट जो है अवेयरनेस फैला रही कि आपको ऐसा करना चाहिए जिससे आप क्या कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो। अब हमने कहा कि इंस्टीट्यूशनल और टेक्नोलॉजिकल रिफॉर्म्स आप लोग क्या कर सकते हो, जो है यहाँ पे क्या किया गया है, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स कैसे किए गए, यहाँ पे क्या है लैंड जो डेवलपमेंट प्रोग्राम स्टार्ट किए गए, कैसे आप लैंड को ज़्यादा से ज़्यादा फर्टाइल बना सकते हो, ऐसी क्या चीज़ें हैं। अगर मान लो आपकी ऐसी कोई चीज़ें हो गई कि मतलब आपकी क्रॉप फेलियर हो गया, फ्लड आ गया, साइक्लोन आ गया, या फिर जो है हमारे यहाँ पे जो सूखा पड़ गया, उस केस में आपके जो है क्रॉप का आप इंश्योरेंस भी करा सकते हो। उस केस में क्या होता है आपको उसका पैसा मुआवजा भी मिल जाता है। तो इस तरह के इंश्योरेंस भी वहाँ पे करवाए गए। अब लोगों को क्या है, जब भी cropping जब फसल लगाने का टाइम आता है, उनको पैसों की ज़रूरत होती है, सीड्स लाने होते हैं, फर्टिलाइजर्स लाने होते हैं, तो वो कहाँ से पैसा लेके आए? अगर वो वहाँ से इनफॉर्मल सेक्टर से खरीदते हैं तो उनको मतलब लेते हैं तो उनको बहुत ब्याज देना पड़ता है। तो इनके लिए क्या बहुत सारी ग्रामीण बैंक्स या क्रॉप कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ वगैरह, बैंक्स वगैरह, ये सारी की सारी यहाँ पे जो है एस्टेब्लिश की जा रही है ताकि उनको कम रेट्स पे जो है लोन्स प्रोवाइड हो सके।
उसके बाद में किसान क्रेडिट कार्ड जो केसीसी है उसको भी इंट्रोड्यूस किया गया, जिससे क्या है उनको कम रेट्स में लोन्स भी मिल रहे हैं और जो सीड्स वगैरह हैं उनमें भी प्राइजेस में बहुत फ़र्क आ रहा है। और मान लो कोई एक्सीडेंट इंश्योरेंस, मतलब ऐसा कोई एक्सीडेंटल कोई भी चीज़ हो जाती है, जो हमने इसको कहा, इस केस में क्या होता है, इस तरह का एक इंश्योरेंस भी होता है। कोई भी इंसिडेंट, आग लग गई, कुछ भी हो गया, तो उस केस में भी आपको पैसा जो है सरकार आपको मुआवजा उसके बदले देती है। उसके बाद में जो है एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है, एमएसपी। आपकी जो भी क्रॉप होगी उसका एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है आपको गवर्नमेंट डिसाइड करके देती है कि इतनी रेट में तो हम आपकी फसल ले ही लेंगे, ठीक है। और दूसरा तरीका होता है remunerative and procurement prices to reduce exploitation. अब क्या होता है, अगर वो गरीब किसान है, वो किसी भी बड़े ज़मींदार के पास ले जाता है तो उनको बहुत कम दामों में उनसे वो सारा का सारा खरीद लेता है, क्योंकि उसके पास इतनी जगह नहीं होती है कि उनको सेव करके रख सके, गोडाउन्स वगैरह नहीं हो सकते। उस केस में क्या है, एक्सप्लॉइट होता है वो। तो नहीं, सरकार क्या करती है, उनके लिए ऐसे सपोर्ट प्राइजेस वगैरह करती है कि इतनी दाम में हम आपका फसल खरीद लेंगे, आप तो बस रेडी हो जाए, आप हमें बता दो और सारा का सारा हमारे पास गवर्नमेंट जो गोडाउन्स है उनमें आप रखवा दो, ठीक है। तो ये सारी सारी चीज़ें कौन करता है, ये जो कर रही है गवर्नमेंट कर रही है। अब टेक्नोलॉजिकल सुधार की बात करते हैं हम लोग, तो एच वाई वी सीड्स है, केमिकल फर्टिलाइजर्स है, पेस्टिसाइड्स है, वो वहाँ पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकें। इरिगेशन मेथड जो है उनको मॉडर्नाइज किया जा रहा है। फिर नए नए जो है Agriculture इक्विपमेंट्स हैं उनको इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। जैसे पहले हर चीज़ को मैनुअली किया जाता है, अब थ्रेशर्स वगैरह आ गए, फसल से आप फटाफट ग्रेन्स को अलग कर सकते हो। फिर उसके बाद में मैंने कहा फोरकास्ट की बात की, वेदर फोरकास्ट, तो वेदर बुलेटिन्स वगैरह हैं, प्रोग्राम्स है फार्मर्स के लिए इंट्रोड्यूस किए गए, रेडियो वगैरह पे, टेलीविज़न वगैरह पे आपको वो सारी सारी चीज़ें बताएंगे यहाँ पे। तो इस तरह के चीज़ें हो रही है, उससे क्या है जो हमारे किसान हैं उनको बहुत हेल्प मिल रही है। तो हमने कहा कि कौन कौन से ये सारी सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, किस तरह से Agriculture हो रही है। अब हमने कहा कुछ कुछ क्वेश्चन है जो हमें अच्छे से पढ़ के जाने हैं, जिनमें क्वेश्चन आ सकते हैं। देखिए तो डिफरेंस बिटवीन कमर्शियल farming और सबसिस्टेंस farming दोनों के बीच में फ़र्क आ सकता है, तो वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं फटाफट। क्या है, सबसिस्टेंस farming जो होती है केवल अपने खुद के पर्सनल कंजप्शन के लिए होती है, लेकिन जो कमर्शियल होती है इसका मोटिव क्या होता है, जो है आ, मतलब प्रॉफिट मेकिंग होता है। तो ये लोग सिर्फ ट्रेड के लिए क्रॉप्स उगाते हैं। फिर दूसरा होता है जो ये हमारी सबसिस्टेंस farming होती है, इसमें लेबर भी कम चाहिए होते हैं हमें, और जो हमें क्या करना होता है, मतलब सॉरी सबसिस्टेंस जो होती है लेबर इंटेंसिव टेक्निक होती है और इसमें हमें बहुत ज़्यादा लेबर चाहिए होते हैं, ठीक है। इसमें हमें क्या चाहिए, लेबर चाहिए होता है, ठीक है। फिर दूसरा हमने यहाँ के क्या, यहाँ पे जो है कमर्शियल, उसमें पैसा भी बहुत इन्वेस्ट करना पड़ता है, लेबर तो चाहिए चाहिए, साथ में पैसा भी बहुत कर, मतलब ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ता है। फर्टिलाइजर्स का इसमें कोई ज़्यादा यूज़ नहीं होता है, जबकि यहाँ पे केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ करते हैं। यहाँ पे हमने कहा मॉडर्न Agriculture की टेक्निक्स कम यूज़ की जाती है, यहाँ पे ज़्यादा यूज़ की जाती है। यहाँ पे मोस्टली जो फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो लोग इंगेज इसमें रहते हैं। इसी तरह आपके पास दूसरा कंपैरिजन आ सकता है इंटेंसिव सबसिस्टेंस farming और कमर्शियल के बीच में। इंटेंसिव में आपको पता है सारे के सारे ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पे हमने कहा पॉपुलेशन प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। और यहाँ पे कमर्शियल वाले में आप लोग देखोगे इसमें ऐसी कवर क्रॉप्स उगाई जाएगी हमेशा जो आ, मतलब मतलब जिनसे पैसा अर्न कर सकें और एक बहुत बड़े बड़े फील्ड्स में की जाती है। इसका जो होता है खुद की सेल्फ कंजप्शन होता है इसमें मेनली, और इसके अंदर क्या होता है कमर्शियल पर्पस होता है। इसमें हमने कहा लेबर इंटेंसिव होता है, इसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी होती है। इसमें हमने कहा मल्टीपल cropping सिस्टम भी हो सकता है कि आप जो है चाहो जितनी फसल अलग अलग भी उगा सकते हो, बट इसमें पूरे बड़े लैंड में केवल एक ही तरह की क्रॉप्स हम लोग उगा सकते हैं। आगे हम चल गए, इसमें बहुत सारे बायोकेमिकल इनपुट्स और इरिगेशन मेथड्स हम लोग यूज़ करते हैं आउटपुट को बढ़ाने के लिए। इसमें हम जो क्या है सीड्स का वैरायटी बदल देते हैं, इरिगेशन बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं, फर्टिलाइज़र का भी यूज़ हम बहुत ज़्यादा करते हैं। और यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है वो फाइनली agriculture ख़त्म होता है। आपको इस चैप्टर को थोड़ा सा अच्छे से देखिए क्या है, एक बार दो बार में चीज़ें पढ़ोगे तो याद हो जाएगी। बस मेनली देखिए और सब चीज़ें तो मेरे को लगता है याद हो गई होगी, बस स्टेट्स वाला है तो थोड़ा सा एक दो बार आप उसको चीज़ों को कनेक्ट कर ले, अपने आप चीज़ें याद हो जाएगी। तो ये agriculture चैप्टर जो है दिखने में बड़ा है बट इतना टफ नहीं है। तो हमें एक एक जो देखिए क्या क्या है, आपको टाइप्स ऑफ farming अच्छे से पढ़ के जानी है, cropping patterns आपको अच्छे से पढ़ के जाना है, क्रॉप्स के जो क्लाइमेटिक सिचुएशन है वो हमें अलग अलग पढ़ के जानी है, एमसीक्यू के लिए हमें रेडी करना है कि कौन सा नंबर पे हमारा India जो कहाँ पे फर्स्ट आ रहा है, कहाँ पे सेकंड आ रहा है, ये चीज़ें हमें पढ़ के जानी है। टेक्नोलॉजिकल और फॉर्म्स वाला है वो हमें थोड़ा सा पढ़ के जाना है। तो ये चैप्टर भी आज हम ख़त्म कर चुके हैं। तो अब इसके बाद में हम जो है हमारे नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे, जो कि हमारा मिनरल्स एंड जो वाला चैप्टर है उस एनर्जी रिसोर्सेज वाला, उसके साथ हम लोग मिलेंगे। तो आई होप आपको पूरा अच्छी तरह से चैप्टर समझ में आ गया होगा। Thank you.